नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir के चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है। बिहार शिक्षक भर्ती 3.0 में टीजीटी प्लस पीजीटी इतिहास Practice set 46 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला Practice set देखना चाहते हैं 45 तक, तो उसका प्लेलिस्ट बना हुआ है बीपीएससी एग्जाम के नाम से, वहां पर जाकर प्लेलिस्ट में चैनल पर देख सकते हैं। इसके अलावा प्रीवियस ईयर्स के जितने भी पेपर हुए टीजीटी पीजीटी का ऑफिशियल आंसर की के साथ उसका भी वीडियो अपलोड है, वो भी आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो प्रारंभ करते हैं। यहाँ पर है पहला क्वेश्चन, हरियाणा राज्य में रजिया सुल्तान का मकबरा किस निर्माण सामग्री से निर्मित है? तो हरियाणा राज्य में रजिया सुल्तान का मकबरा जो किस निर्माण सामग्री से निर्मित है? दिया है लाल बलुआ पत्थर से, संगमरमर से, पकी हुई ईंटें से या ग्रेनाइट से। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, पकी हुई ईंटों से, पकी हुई ईंटें से। तो हरियाणा के जो है ये कैथल जिला में अगर पूछता है कहाँ पर हरियाणा में, तो कैथल जिला है हरियाणा में, वहाँ पर जो है पकी ईंटों से बना हुआ जो है रजिया सुल्ताना का मकबरा निर्मित है। हाँ, दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर बैठने वाली पहली अगर महिला देखा जाए तो वो थी रजिया सुल्तान। क्वेश्चन नंबर दो पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक खिलजी राजवंश द्वारा बनवाया गया था? तो कौन सा स्मारक है जो खिलजी राजवंश के द्वारा बनवाया गया था? दिया है बड़ा गुंबद, सफदरजंग का मकबरा, अलाई दरवाजा या शीश गुंबद। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, अलाई दरवाजा। तो अलाई दरवाजा जो है दिल्ली के मेहरौली के पास ही है और जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने वंश की स्थापना की थी इस वंश की। और अलाई दरवाजा के अगर बात करें निर्माण, तो अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। क्वेश्चन नंबर तीन पर आते हैं, कुतुब मीनार के पांचवें तल का निर्माण निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में या दौरान हुआ था? इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान, फिरोज शाह तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, फिरोज शाह तुगलक। तो कुतुब मीनार के अगर बारे में देखा जाए तो कुतुब मीनार कहाँ पर है? तो कुतुब मीनार आपका जो है दिल्ली में है और मेहरौली के पास में स्थित है और ईंट से बनी हुई विश्व की सबसे ऊंची मीनारों में से इसकी गिनती की जाती है। और दिल्ली के प्रथम सुल्तान या शासक अगर कह सकते हैं तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसका निर्माण कराया था। हालांकि इसका कार्य पूरा कराया था इल्तुतमिश ने।
और फिरोज शाह तुगलक ने जो है इसकी चौथी मंजिल जो है नष्ट हो गई थी, इसको बनवाया। इसके अलावा एक और मंजिल बनवाया, यानी कुल मिलाकर इसमें पांच मंजिल हैं। और अंतिम जो शासक था पांचवें तल का जो निर्माण कराया था फिरोज शाह तुगलक था। क्वेश्चन नंबर चार पर आते हैं, निम्नलिखित में से या निम्न में से किसने कुतुब मीनार का निर्माण शुरू करवाया था? यहाँ पर देखिए शुरू करवाया था, यहाँ पर दिया है अकबर, जहांगीर, इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन ऐबक। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका डी, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। क्वेश्चन नंबर पांच पर आते हैं, दिल्ली में जमात खाना मस्जिद का निर्माण निम्नलिखित में से किसने करवाया था? दिल्ली में जमात खाना मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? दिया है जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, खिज्र खां या कुतुबुद्दीन मुबारक शाह। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, खिज्र खां ने। क्वेश्चन नंबर छह पर आते हैं, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद कहाँ स्थित है? पुणे में, दिल्ली में, मैसूर में या आगरा में? यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, दिल्ली में। कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद दिल्ली में स्थित है और इसकी स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। क्वेश्चन नंबर सात पर आते हैं, दिल्ली में कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद के दक्षिण प्रवेश द्वार अलाई दरवाजे का निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? तो अलाई दरवाजे का निर्माण पूछ रहा है किसके द्वारा कराया गया था? तो यहाँ पर दिया है मुइजुद्दीन मोहम्मद गोरी, अहमद शाह दुर्रानी, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक। तो अलाई दरवाजा का निर्माण करवाया गया था किसके द्वारा? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। अगर पूछता है कब कराया गया था, तेरह सौ ग्यारह ईस्वी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आठ पर आते हैं, भारतीय वास्तुशिल्प में सुर्खी किसने शुरू की? सुर्खी किसने शुरू की? गुप्त ने या सल्तनत सुल्तान ने या मुगल ने या कुषाण ने? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, सल्तनत सुल्तान ने। तो सुर्खी जो है वास्तुकला की एक कला है, स्थापत्य कला की शैली है कह सकते हैं, जो सल्तनत यानी सुल्तानों के समय में शुरू की गई थी। क्वेश्चन नंबर नौ पर आते हैं, विश्व विरासत स्थल में इल्तुतमिश की कब्र है। हुमायूं का मकबरा, महाबोधि मंदिर समूह या कुतुब मीनार या लाल परिसर में? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, कुतुब मीनार में। क्वेश्चन नंबर दस पर आते हैं, हौज सुल्तानी एक है। तो हौज सुल्तानी एक क्या है? मीनार है, बड़ा जलाशय है, महल है या मस्जिद है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, एक बड़ा जलाशय है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिएगा, दिया है कुतुब मीनार का नाम सूफी संत के नाम पर रखा गया। तो किस सूफी संत के नाम पर रखा गया ये पूछा जा रहा है यहाँ पर। दिया है सैयद वहीद अशरफ या अलाउद्दीन साबिर कलियारी या ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी या कुतुबुद्दीन ऐबक। तो कुतुब मीनार का नाम रखा गया था ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर। क्वेश्चन नंबर बारह है, मोठ की मस्जिद के शासनकाल में बनी थी। दिया है मोहम्मद बिन तुगलक, सिकंदर लोदी, औरंगजेब, अलाउद्दीन खिलजी। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका B, Sikandar Lodi. Question number तेरह पर आते हैं, दिल्ली सल्तनत काल में तबकात नासरी की रचना किसने की थी? दिल्ली सल्तनत काल में तबकात नासरी की रचना किसने की थी? यहाँ पर दिया है हसन निजामी, अमीर खुसरो, मिनहाज उस सिराज या जियाउद्दीन बर्नी। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, मिनहाज उस सिराज ने। क्वेश्चन नंबर चौदह पर आते हैं, तारीख फिरोजशाही के लेखक कौन है? तारीख फिरोजशाही के लेखक कौन है? अमीर खुसरो, अलबरूनी, इब्न बतूता, जियाउद्दीन बर्नी। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका D, Ziauddin Barani. Question number पंद्रह पर आते हैं, जौहर की घटना का उल्लेख फारसी भाषा में सबसे पहले किसने किया था? तो यहाँ पर दिया है हसन निजामी, जियाउद्दीन बर्नी, अमीर खुसरो, इब्न बतूता। इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, अमीर खुसरो। क्वेश्चन नंबर सोलह पर है, निम्नलिखित में से किसके लेखक जियाउद्दीन बर्नी हैं? किसके लेखक जो है जियाउद्दीन बर्नी है? दिया है तारीख फिरोज शाही, सियारुल मुख्तरवीन, मुंतखब उल तवारीख, आईने अकबरी। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ये तारीख फिरोज शाही। क्वेश्चन नंबर सत्रह पर आते हैं, निम्नलिखित में से कौन अलाउद्दीन खिलजी के दरबारी कवि थे जिन्होंने प्रसिद्ध कविता हस्त बहिस्त लिखी थी? हस्त बहिस्त लिखी थी। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिया है आगा हसन, अनामत, अमानत, अमीर खुसरो, हरिसेन चंद्र बरदाई। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका B, Amir Khusro. Question number अठारह पर आते हैं, भारत का तोता के नाम से किसे जाना जाता है? तानसेन, इब्न बतूता, अमीर खुसरो, जियाउद्दीन बर्नी। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी, अमीर खुसरो को। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पर आते हैं, अजमेर शरीफ निम्नलिखित में से किस सूफी संत की दरगाह है? तो अजमेर शरीफ जो है किस सूफी संत की दरगाह है ये पूछा जा रहा है यहाँ पर। यहाँ पर दिया है मोहम्मद बिन तुगलक या मोहम्मद गोरी, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती या बख्तियार खिलजी। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की जो है सूफी संत की दरगाह अजमेर में स्थित है।
क्वेश्चन नंबर 20 पर आते हैं। शेख मोइजुद्दीन सिद्दी यानी मोइजुद्दीन चिश्ती दरगाह निम्नलिखित में से किस शहर में स्थित है? पानीपत, जालंधर, अजमेर, पटना। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, अजमेर में। कहाँ पर है? अजमेर में। तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का जो है वर्ष ग्यारह सौ बानवे अजमेर के रहने वाले के साथ उनका जो है उपदेश देना शुरू किया था, तो अजमेर में है इनका। क्वेश्चन नंबर 21 पर आते हैं। 21 नंबर देखिएगा, सूफी उस्ताद अपनी भाषाओं को अपनी खानकाहों में आयोजित करते थे जिन्हें कहा जाता था स्तूप, धर्मशालाएं, दरगाह या धर्म स्थल। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, क्या कहा जाता था? सारी धर्मशालाएं कहा जाता था, दरगाह नहीं होगा, धर्मशालाएं। 21 का हो जाएगा आपका बी, धर्मशालाएं इसको कहा जाता था, खानकाहों को धर्मशाला है। क्वेश्चन नंबर 22 पर आते हैं। सूफी परंपरा के संदर्भ में समा शब्द का अर्थ क्या है? तो सूफी परंपरा के संदर्भ में समा शब्द का अर्थ क्या है, ये पूछा जा रहा है, समा शब्द का। तो देखिए समा शब्द का ऑप्शन दिया है यहाँ पर आश्रम, जादुई करतब, पवित्र गीत, गीतों का पाठ या शागिर्द। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, पवित्र गीतों का पाठ होता था समा। क्वेश्चन नंबर 23 है, शेख ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह कहाँ पर स्थित है? दिया है अजमेर में, अयोध्या में, दिल्ली में या आगरा। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर 24 पर आते हैं। मध्यकालीन सूफी परंपरा के संदर्भ में वली, यहाँ पर दिया है वली शब्द का क्या अर्थ है? संत, आश्रम, शिष्य या क्रम। तो वली शब्द का अर्थ होता है संत। क्वेश्चन नंबर 25 है, अजमेर में उर्स महोत्सव किस सूफी संत की पुण्यतिथि के रूप में मनाया जाता है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, सलीम चिश्ती, हजरत निजामुद्दीन या मियां मीर। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ए, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। क्वेश्चन नंबर 26 पर आते हैं, सूफी संत के मकबरे को कहा जाता है। तो सूफी संत के मकबरे को क्या कहा जाता है? दिया है कल, देशक, ईदगाह, दरगाह, खानका। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा सी, दरगाह। क्वेश्चन नंबर 27 है, निम्नलिखित में से कौन सा सूफी संप्रदाय सर्वाधिक रूढ़िवादी था? चिश्ती, कादरी, सरसरी कादरी या नक्शबंदी। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका डी, नक्शबंदी। क्वेश्चन नंबर 28 है और आज के लिए अंतिम क्वेश्चन है ये, दक्षिण भारत के उस भक्ति संत का नाम बताइए जो प्रारंभ में जैन थे और 12वीं शताब्दी में एक चालुक्य राजा के दरबार में मंत्री थे।
यहाँ पर दिया है करकाइल अय्यमैयर, बसवन्ना, एकनाथ, तलपका अमन्नाचार्य। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका भी वसन्ना। तो दक्षिण भारत के संत थे बसन्ना, जो लिंगायत आंदोलन के जनक भी इनको माना जाता है। प्रारंभ में ये जैन थे तथा कल्याणी चालुक्य के वंश के राजा थे, जिनका नाम था बिल्ला द्वितीय, के दरबार में मंत्री भी थे। तो ये था क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।